Hello everyone, welcome to Learners Garage Education. आज यहाँ पे हम लोग राजस्थान पीसीएस में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लेंगे। वहाँ से सेलेक्ट किया हूँ जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वहाँ से स्पेसिफिक जो स्टेट स्पेसिफिक gk था उसको यहाँ से सेव कर दिया गया, क्योंकि मैं हमारे कोई काम का नहीं होता है, ठीक है। राजस्थान वाले के लिए इंपॉर्टेंट है बट हमारे काम का नहीं है। तो हम लोग Upsc और state PCS जो अदर state PCS होते हैं तो उनके लिए बहुत ज़्यादा lucrative होने वाला है सेशन, बहुत ही ज़्यादा। इसकी मत कर अंत तक जाना यार, मज़ा आ जाएगा। तो चलो यहाँ से फर्स्ट क्वेश्चन देते हैं, हल्दी घाटी। हल्दी घाटी एक प्लेस ऐसे जनरली पूछा जाता है वन डे टाइप exam में, कहाँ पे है, तो राजस्थान में, ये याद रखिएगा। और हल्दी घाटी प्लस जो है आ, मतलब जो प्लेस है वो राजसमंद डिस्ट्रिक्ट में है। बात करेंगे हल्दी घाटी के अलावा भी कोई कोई प्लेस है, जैसे आप लोग बक्सर का नाम सुनेंगे, बिहार में है, याद रखिएगा। उसके बाद पानीपत आपको नाम सुनेंगे, हरियाणा में है। और प्लासी जो है वेस्ट बंगाल में है, याद रखिएगा। प्लासी की लड़ाई सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था, याद है आपको। और बक्सर का युद्ध हुआ था सत्रह सौ चौंसठ में। और हरियाणा में पानीपत में तीन लड़ाई हुआ था, ठीक है, <laughs> कपिल शर्मा का जोक नहीं है, तीन लड़ाई हुआ था। तो उसमें कौन कौन था, पहले पंद्रह सौ छब्बीस था, उसके बाद पंद्रह सौ छप्पन आया था, सत्रह सौ इकसठ आया था, याद है। फर्स्ट में वही था बाबर हुमायूं, अरे बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में, जो कि इसके बाद मुगल साम्राज्य की नींव भारत में रखी गई थी, आप लोग को पता होगा। यहाँ से हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस के बारे में बात करते हैं। हल्दीघाटी का युद्ध जो है से आपको अठारह जून पंद्रह सौ छिहत्तर में होता है। थोड़ा सा ना अंदर जाके थोड़ा सा याद रखा करो, डेट भी अठारह जून जैसे जो इंपॉर्टेंट है। जैसे कि आपका फर्स्ट वर्ल्ड वार हुआ तो कोई उन्नीस सौ चौदह से अठारह, और जो सेकंड वर्ल्ड वार उन्नीस सौ उनचालीस से लेकर पैंतालीस, बस इतना याद करने से नहीं होगा, उसका डेट भी याद रखो, क्योंकि अब थोड़ा सा ना Upsc और स्टेट पीएस पीसीएस जो है से थोड़ा सा अंदर जाके क्वेश्चन पूछता है, क्योंकि स्टूडेंट्स को मिल जाते हैं, भरमा रहे स्टूडेंट भाई, तो थोड़ा सा अपना जगह जो है से आपको छीनना पड़ेगा, बनाने में से काम नहीं चलना है। तो महाराणा प्रताप और अकबर के बीच हुआ था, लेकिन अकबर डायरेक्ट वहाँ रोल नहीं कर रहे थे, उनके सेनापति थे मानसिंह फर्स्ट, इनके बारे में याद रखिएगा, अकबर से रिलेटेड है। अकबर मुगल के थर्ड बादशाह थे, आपको पता होगा, बाबर, हुमायूं, अकबर और शाहजहां, औरंगजेब, फर्स्ट फाइव आपको इनके बारे में याद रखिएगा, ठीक है, अकबर के बारे में। और अकबर को कहा जाता है एक तरह से कि क्या था, अनपढ़ था, ठीक है, तेरह वर्ष की उम्र में बादशाह बने थे, याद रखिएगा इनके बारे में। तो चलिए राजस्थान के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। राजस्थान जो है भारत के एरिया वाइज सबसे बड़ा स्टेट है, और सब सबसे बड़ा स्टेट होने के अलावा भी पाकिस्तान के साथ सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा यानी कि इंटरनेशनल बॉर्डर को क्या करता है, <laughs> शेयर करता है। अगर देखिए यहाँ से गुजरात को, उसके बाद मध्य प्रदेश को, उत्तर प्रदेश को, उसके बाद यहाँ से हरियाणा को और पंजाब को, टोटल पांच स्टेट हरियाणा के बॉर्डर को टच करते हैं। एक इंटरनेशनल बॉर्डर है जिसको वो लोग बोलते हैं क्या, पाकिस्तान, और सबसे लंबा बॉर्डर है हमारा राजस्थान के साथ पाकिस्तान का, ठीक है। तो इसके बारे में याद रखिएगा, I hope कि क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करेंगे। देखिए मीनाकारी एक आर्ट होता है, तो मीनाकारी में क्या होता है, कोई मेटल वगैरह होता है, उस पर बहुत सारा आर्ट वगैरह पेंटिंग वेंटिंग वगैरह करके सजाया जाता है, तो इसको हम लोग मीनाकारी बोलते हैं। तो एक जयपुर में जो है आप देखिएगा मीनाकारी जो है बहुत लार्ज स्केल पर वहाँ पे प्रिवेलेंट है। तो वहाँ पे यहाँ से देखिएगा कि उसको लाने का श्रेय किसको दिया जाता है। तो ये अभी बात कर रहा था मानसिंह प्रथम के बारे में, तो याद रखिएगा मानसिंह अकबर के जो सेनापति थे वही मानसिंह प्रथम है, ओके। तो याद रखिए इनके बारे में, यही उनका इनको श्रेय मतलब जो इन्हीं को श्रेय जाता है लाने का, ठीक है।
संत रैदास, संत रैदास के बारे में जानते होंगे, एक भक्ति कवि थे, भक्ति मूवमेंट से रिलेटेड है, चलिए याद रखिएगा। तो भक्ति मूवमेंट से है, अब एक बनारस में इनका जन्मस्थली है, याद रखिएगा, ठीक है। और बनारस की बात आया है थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं। मुंशी प्रेमचंद का भी जन्म जो है से बनारस में ही हुआ था, आप लोग को पता होगा, ठीक है। और उनका ओरिजिनल नाम था क्या था, धनपत राय, ठीक है, <laughs> याद रखिएगा राय जी को भूलना नहीं है। गोदान है, बूढ़ी काकी है, और भी बहुत सारे दो बैलों की कथा है, बहुत सारे आप लोग उनके बारे में पढ़े होंगे बुक्स और जो उपन्यास हैं। तो यहाँ से हो गया बनारस हो गया। बनारस पर थोड़ा सा बात करते हैं। चलिए बनारस में चलिए आपको लेके चलते हैं। अभी काशी विश्वनाथ टेम्पल जो एक बा-, बारह में भारत में बारह ज्योतिर्लिंग है ना शिव का, तो उनमें से एक काशी विश्वनाथ भी है। तो अभी हाल में इसका इनॉग्रेशन हुआ है बनारस में, तो इनके बारे में याद रखिएगा। संत रैदास के बारे में बताइए, भक्ति मूवमेंट से कब थे और जो है से क्या है, founder of Ravidassia religion. Ravidassia का देखिए यहाँ फाउंडर हो गया ना, गलत है, फाउंडर होना चाहिए, ठीक है। रविदासिया रिलीजन से रिलेटेड थे, याद रखिएगा। अब ये क्वेश्चन आया था तुकाराम के बारे में, आप लोग बता सकते हैं कि तुकाराम जो है से किस तरह कवि थे, भक्ति से रिलेटेड थे या वैष्णव धर्म से थे, उनका क्या था रिलीजन, बता सकते हैं थोड़ा सा। ये अभी एक स्टेट I think actually हमको याद नहीं आ रहा है, बट यूपी या फिर अभी जो, अम, क्या बोलते हैं हाल में गुजरात पीसीएस का exam हुआ था उसमें एक क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। तो बताइएगा संत तुकाराम के बारे में, और जो चर्चा करेंगे बहुत सारे क्वेश्चन के बारे में भी मजा आ जाएगा आप लोगों को, ठीक है। तो याद रखिएगा बनारस हमारा स्पिरिचुअल कैपिटल है, याद रखिएगा इसको। स्पिरिचुअल मतलब आध्यात्मिक राजधानी। यहाँ से देखिएगा कि रिलीजन से रिलेटेड बहुत सारा मैटर होता है। इसका पूरा नाम काशी था और भारत में इसके अलावा भी दो राजधानी है, पता है ना, नेशनल कैपिटल दिल्ली और फाइनेंशियल यानी कि जो आपका, आर्थिक राजधानी मुंबई कहा जाता है। मुंबई में एक पोर्ट है ना जे एन पी टी, याद रखिएगा, जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट भारत का सबसे बड़ा पोर्ट है, याद रखिएगा। चलिए अठारह सौ सत्तावन क्रांति के समय धौलपुर का शासक कौन थे? तो धौलपुर का शासक जो थे भगवान सिंह थे। अब ज़्यादा स्टेट स्पेसिफिक अंदर जाके क्वेश्चन हम नहीं लगता है कि पूछा जाएगा ऐसे, मतलब अदर state PCS और आपका क्या बोलते हैं UPSC में, ये राजस्थान के लिए था, लेकिन हम लोग के लिए क्या इंपॉर्टेंट है समझिए। देखिए भारत में जो युद्ध हुआ था अठारह सौ सत्तावन का, तो पहले देखिए हुआ क्या था कि सब लोग अपना अलग अलग मैटर के लिए लड़ रहे थे, ठीक है। कोई भी तो किसी का कोई मतलब सत्ता हड़प लिया तो कहीं पे किसी को मार दिया, कोई पीट दिया, तो भाई मतलब अंग्रेज बहुत सारा हरकत वगैरह करते रहते हैं, लगान सगान बहुत सारा चीज़ था बहुत पहले, तो उस सब की लड़ाई कर रहा था, तो उसके लिए एक मतलब अलग अलग मैटर के लिए लड़ रहा था। और दूसरी बात था कि जो उसमें जो आंदोलन हो रहा था उसमें एकता नहीं था, यानी कि आप लोग देखिए कोई दिल्ली में लड़ रहा है तो कोई बिहार में लड़ रहा है तो कोई झांसी में लड़ रहा है, ठीक है। तो इस तरह से अलग अलग छिटपुट थे। तो यार आप लोग को पता है कि जब एकजुट होकर नहीं लड़ोगे, ठीक है, तब तक आप लोग जीत नहीं पाओगे। तीसरा रीजन आप लोग देखिएगा तो अंग्रेज लोग जो था सब पहले बंदूक वगैरह का यूज करता था, जबकि हम लोग के पास बंदूक वगैरह का फैसिलिटीज़ वगैरह नहीं था, इसीलिए हम लोग जीत नहीं पाए थे अंग्रेज से। तो यह एक फेलियर हो गया था। तो पूछता है कि जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति है उसका फेलियर का रीज़न क्या क्या था, तो इसको आप पॉइंट को ऐड कर सकते हो।
चर्चा करेंगे थोड़ा सा इसके बारे में। देखिए कि जो दिल्ली में जो युद्ध हुआ था अठारह सौ सत्तावन का क्रांति हुआ था, युद्ध तो नहीं कर सकते हैं। <laughs> दिल्ली में बहादुर शाह द्वितीय लीड कर रहे थे और जॉन निकोलसन नाम का एक अंग्रेज था, थे जो क्या किए थे, इसको सप्रेस यानी कि दबाए थे। लखनऊ में बेगम हजरत महल थी और हेनरी लॉरेंस जो है इसको दबाए थे यहाँ से। कानपुर में नाना साहब थे और जो सर कॉलिन कॉम्बेल थे जो इसको सप्रेस किए थे। ग्वालियर और झांसी में देखिएगा तो लक्ष्मीबाई और तात्या टोपे थे जो कि जिसके अंग्रेज जो था से ह्यूग रोज, ठीक है, याद रखिएगा ह्यूग रोज, यही जैसे सप्रेस किए थे। बरेली में देखिए खान बहादुर खान थे और सर जो कॉलिन कॉम्पेल है ये क्या किए थे, सप्रेस किए थे इस युद्ध को, ठीक है, कहाँ पे, बरेली में, याद रखिए अंग्रेज के बारे में। इलाहाबाद और बनारस में देखिएगा मौलवी लियाकत अली जो इसको लीड कर रहे थे और जो कर्नल ऑनकेल, ऑनकेल थे, ठीक है, वही इसको सप्रेस किए थे। और बिहार में कुंवर सिंह थे और अंग्रेज थे वहाँ पे विलियम टेलर जो कि सप्रेस किए थे इस आंदोलन को। अभी एक ना state PCS में क्वेश्चन पूछा गया था कि बनारस में जो है से कौन सा गवर्नर जनरल था जो क्या किया था, इसको सप्रेस किया था। तो बनारस में यहाँ से ध्यान से देख सकते हैं ऑनकेल थे, ठीक है ना, कर्नल ऑनकेल, तो इनके बारे में याद रखिएगा, ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इस स्लाइड का थोड़ा सा ना स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिएगा, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड है। ओके, क्वेश्चन कहीं से घुमा के पूछा जा सकता है, अब डायरेक्ट नहीं पूछता यार, अभी देखोगे ना state PCS में तो सिर्फ नाम और जगह का नाम नहीं पूछेगा, अब थोड़ा सा ना अंदर जाके पूछता है, तो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट बन जाता है आप लोग के लिए कि इसको थोड़ा सा ध्यान से देकर चला जाए, ठीक है। चलिए तो हो गया I think, okay, सारा चीज़ हो गया। एक क्वेश्चन पूछूँ, जो अठारह सौ की क्रांति है उसको first war of independence V D Savarkar के द्वारा कहा गया था, आपको, आप लोग को मालूम होगा, ठीक है। वह जो है से फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस किस डेट को स्टार्ट हुआ था, वह कोई मई में डे है, डे है बताइए किस दिन से स्टार्ट हुआ था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए, ब्रिटिश साम्राज्य में अवध का विलय कब हुआ था, तो अभी मैं बात कर रहा था कि अवध में डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स लाया गया था आप अठारह सौ सैंतालीस में, ठीक है, अंग्रेज एक डलहौजी थे उनके द्वारा। तो क्या करते थे कि जो इनका मतलब प्रोसेस ये था कि आपका अगर कोई उत्तराधिकारी नहीं है, ठीक है, तो उसको अपने सत्ता में उन लोग मिला लेता था, तो यही था डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, ठीक है। लॉर्ड डलहौजी के द्वारा इसको इंट्रोड्यूस किया गया था अठारह सौ सैंतालीस में, और छप्पन में जो है से अवध का विलय करा लिया गया था, ठीक है, याद रखिएगा अवध का विलय अठारह सौ छप्पन में, यानी कि ब्रिटिश साम्राज्य में अवध का विलय हुआ था अठारह सौ छप्पन में। बाकी कुछ चर्चा करेंगे बहुत डिटेल में इसको। देखिए डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स जो है से इंट्रोड्यूस किया, इंट्रोड्यूस किया गया था लॉर्ड डलहौजी के द्वारा। इनका टाइम पीरियड याद देखिएगा अठारह सौ अड़तालीस से लेकर छप्पन तक है, तो सैंतालीस में ही इंट्रोड्यूस किया गया था, क्या सैंतालीस अड़तालीस के आसपास होता है डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स को इंट्रोड्यूस किया गया था। और यहाँ से देखिएगा जो एक चीज़ याद रखिएगा कि सतारा जो था ना, सतारा जो फर्स्ट स्टेट था जिसको डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के तहत एनेक्स किया गया था, यानी कि अपने में मिलाया गया था, विलय किया गया था। क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा सतारा था, यानी कि याद रखिएगा कि सतारा को अंग्रेज ऐसे मतलब <laughs> जो डलहौजी ऐसे सता दिए, ठीक है, तो फर्स्ट टाइम, तो इसको याद रखिएगा।
लॉर्ड डलहौजी के बारे में अगर थोड़ा सा बात कीजिएगा, ठीक है, लॉर्ड डलहौजी के बारे में, तो यहाँ ना, यहाँ इनका अगर <laughs> डेट ऑफ मृत्यु नहीं है यार, यह थोड़ा सा टाइम पीरियड है इंडिया के पर्सपेक्टिव में, ऐसे ही है इनका टाइम पीरियड यहाँ पे है, देखिएगा कब जन्म लिए, क्या हुआ इनके साथ, ठीक है। तो अब इनको है से आधुनिक भारत का निर्माता कहा जाता है। अब आधुनिक भारत का निर्माता क्यों कहा जाता है, थोड़ा सा समझिए इनके बारे में। देखिए ये बहुत सारा काम किए थे, जैसे कि इंडिया के लिए फ्री ट्रेड वगैरह जो है सपोर्ट को फ्री किए थे। दूसरी बात है कि फीमेल इन्फेंटिसाइड, इन्फेंटिसाइड होता है, जैसे कि देखो कि बच्चे को मतलब अगर पता होता है कि कोई लड़की है तो उसको घर में ही मतलब मार दिया जाता है, तो इस तरह का चीज़ होता है, उनको रोकने का इनके द्वारा काम किया गया। फिर वुड डिस्पैच लाया गया अठारह सौ चौवन में, जो कि जिसको कि भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा बोला, बोला जाता है इसको। और अगर यहाँ से ध्यान से देखिएगा तो रेल, रेल चलाया गया, क्या चलाया गया, ट्रेन कहाँ है भाई, यही है ना, हाँ, रेल चलाया गया अठारह सौ तिरपन में, ठीक है, अप्रैल में, अप्रैल अठारह सौ तिरपन में मुंबई से थाने के बीच में चौंतीस किलोमीटर के आसपास, डक्कन क्वीन था ट्रेन का नाम, तो याद रखिएगा इसको। तो ट्रेन चलाए। दूसरी बात क्या किया, टेलीग्राफ सर्विस शुरू किए थे, टेलीग्राफ सर्विस शुरू किए थे आपका अठारह सौ तिरपन में, ठीक है। तो इसके बारे में याद रखिएगा, टेलीग्राफ खैर दो हज़ार तेरह में इसका बंद हो गया था, तो इसके बारे में याद रखिएगा। इसीलिए इनको भारत, भारत का जो है से आधुनिक, आधुनिक भारत का निर्माता कहा जाता है। बहुत सारा चेंज किए थे यह, ओके, तो याद रखिए इनके बारे में। इनका ओरिजिनल नाम लॉर्ड डलहौजी नहीं था, बता सकते हैं इनका ओरिजिनल नाम क्या था? क्वेश्चन ना का आंसर दीजिए कमेंट बॉक्स में, मजा आ जाएगा। असहयोग आंदोलन के दौरान चौरी चौरा में हिंसक घटनाएं किस साल हुआ था, बताइए। तो देखिए पहले तो ये बताएंगे कि असहयोग आंदोलन होता क्या है और शुरू कब हुआ था। तो असहयोग आंदोलन उन्नीस सौ बीस में शुरू किया गया था महात्मा गांधी के द्वारा। और देखिए अब कहा जाता है कि आप लोग पर तब तक कोई शासन नहीं कर सकता है जब तक कि आप लोग चाहते नहीं हैं। तो महात्मा गांधी के यही कहना था कि अरे यार देखो, हम लोग जो है से अंग्रेज का जो बनाया हुआ सिस्टम है उसको हम फॉलो ही नहीं करेंगे, उनके द्वारा जो कपड़ा वगैरह लाया जा रहा है उसको हम यूज ही नहीं करेंगे, उनके स्कूल में हम लोग जाएंगे नहीं, यानी कि उन लोग को एक असहयोग करेंगे, यानी कि सहयोग हम लोग कर रहे हैं अब उसको नहीं करेंगे, उन लोग जो कानून बना रहा है उसको हम लोग फॉलो नहीं करेंगे। तो इस तरह से बहुत सारा प्रोविजन को ध्यान में देखते हुए असहयोग आंदोलन को शुरू किया गया नाइनटीन ट्वेंटी में, ठीक है। लेकिन एक चौरा चौरी घटना हुआ कि जब ये सब देखते हुए आंदोलन जब शुरू हुआ था तो भीड़ जब बहुत ज़्यादा हिंसक हो गया तो पुलिस स्टेशन में आग लगा दिया गया, जहाँ पे बाईस गो पुलिसकर्मी जो है उन्नीस सौ बाईस में बाईस पुलिसकर्मी जल गए थे, ठीक है। तो अब देखा गया मतलब महात्मा गांधी के द्वारा कि अब तो थोड़ा सा जो घटना है अब थोड़ा सा हिंसक रूप ले रहा है, ठीक है, अलग लेवल का जा रहा है। तो उसे अंग्रेज वगैरह थोड़ा सा इक्विप्ड थे ना यार बंदूक वगैरह से, तो सोचे कि थोड़ा सा ज़्यादा जो है से जान माल की हानि न हो, इसके लिए जो है से उस समय वापस ले लिए थे। तो वह डेट था नाइनटीन ट्वेंटी टू, स्टार्ट किया गया था नाइनटीन ट्वेंटी में, इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट बनता है, ठीक है, याद रखिएगा। और क्या क्या रीजन था, क्यों असहयोग आंदोलन क्यों शुरू किया गया था, इसके बारे में थोड़ा सा आइडिया मैं दे दिया। देखिए एक जो गांधी जी का नमक साल्ट जो रिवोल्यूशन है था, रिवोल्यूशन नहीं बोल सकते हैं ना, या बोल सकते हैं हम, जो साल्ट रिवोल्यूशन था, तो वह जो है से टाइम मैगजीन में प्रकाशित होता था। तो कहाँ से होता था टाइम, ठीक है, तो टाइम जो था से यूएसए से प्रकाशित होता था, याद रखिएगा, ठीक है।
तो इसके बारे में याद रखिएगा। देखिए दांडी मार्च के बारे में थोड़ा सा चर्चा हुआ है, तो मतलब नमक सत्याग्रह को दांडी मार्च से रिलेटेड है, ठीक है। वहाँ पे एक मार्च हुआ था, दांडी मार्च, मार्च मतलब एक तरह से मीटिंग हुआ, मतलब जुलूस, तो उसको बोलते हैं मार्च। अब मार्च में शुरू भी हुआ था, चौबीस दिन का चला था या टोटल बारह मार्च से शुरू हुआ था और छः अप्रैल तक चला था। टोटल डिस्टेंस देखिएगा तो तीन सौ छियासी किलोमीटर था। सारा डेटा इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। ओके, देखिए नमक सत्याग्रह में गांधी जी को क्यों कहा गया। देखिए तो ये नमक सत्याग्रह अगर गांधी जी का मानना था कि जो नमक एक ऐसा चीज़ होता है, ठीक है, कि सोसाइटी का हर एक तबका को जरूरी पड़ता है, तो इसमें जो आम जनता प्लस में अमीर सबको लपेट कर एक साथ बहुत विरोध कर रहे थे, ठीक है, बहुत विरोध कर रहे थे अंग्रेजी खिलाफ, अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ, ठीक है। तो ये नमक मतलब बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होता है, ठीक है, सब गरीब अमीर सबको जरूरत पड़ता है, तो इसका एक मतलब विरोध करने का एक तरीका था उनका, ठीक है। और नमक, समुद्र के पानी को नमक बना दिए थे, ठीक है। साबरमती आश्रम से शुरू हुआ, मतलब हुआ था ना, ये आपको याद होगा, साबरमती आश्रम से। तो चलिए इसके बारे में याद रखिएगा। अब थोड़ा सा ना गांधी जी के लाइफ के बारे में पढ़ लीजिएगा। इनका एक बुक है माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ, पढ़िएगा, थोड़ा बहुत चीज़ जानने, जानने को मिलेगा। इनके द्वारा सबसे पहले स्टार्ट किया गया था चंपारण सत्याग्रह, याद रखिएगा उन्नीस सौ सत्रह में, ठीक है, जो कि बिहार में आपको देखने को मिलेगा। वहाँ पे नील की खेती से रिलेटेड जो विरोध हो रहा था, राजकुमार शुक्ल जो इनको पत्र लेकर आमंत्रित किए थे। खेड़ा हुआ था गुजरात में उन्नीस सौ अठारह में। खिलाफत आंदोलन देखिएगा उन्नीस सौ उन्नीस का आपका है। अभिनंदन कॉपरेशन यानी कि असहयोग आंदोलन के बारे में बात किए थे उन्नीस सौ बीस का। सिविल डिसओबीडिएंट मूवमेंट था नाइनटीन थर्टी, थर्टी का, और एक क्विट इंडिया मूवमेंट था नाइनटीन फोर्टी टू का। तो यह देखिए बारे में क्विट इंडिया मूवमेंट को हम लोग अगस्त मूवमेंट भी कहते हैं, ठीक है, अगस्त क्रांति, क्योंकि आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस से शुरू हुआ था, ठीक है। ग्वालियर टैंक आपका मुंबई में याद होगा आपको, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को मूव करेंगे। The annals of rural Bengal, इसके बारे में एक बुक है, इनके याद रखिएगा, ठीक है। डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर इसके राइटर थे। सिंधु व कान्हू का संबंध किससे है? तो देखिए सिंधु और कान्हू जो है से इसका संबंध सन्यासी विद्रोह से नहीं है, यहाँ पे गलत है। इसका आंसर होगा संथाल विद्रोह, ठीक है, झारखंड से रिलेटेड नहीं लोग, इनके बारे में याद रखिएगा। संथाल विद्रोह सिंधु और कान्हू के द्वारा स्टार्ट है, संथाल विद्रोह से एक पर्सनालिटी रिलेटेड हो गया। चलिए लोकहितवादी के, ये लोग मतलब जनता के जो भलाई के लिए कार्य करता है उन किसको कहा जाता है? तो गोपाल हरि देशमुख है, इनके बारे में डायरेक्ट आप लोग याद रखिएगा, गोपाल हरि देशमुख। ठीक है, एक क्वेश्चन है तत्वबोधिनी सभा। तत्वबोधिनी सभा जो है उसके संस्थापक कौन थे? तो याद रखिएगा देवेंद्रनाथ टैगोर। देवेंद्रनाथ टैगोर तत्वबोधिनी सभा के संस्थापक थे। नेक्स्ट आता है आत्मीय सभा। आत्मीय सभा के संस्थापक थे आपका राजा राम मोहन राय, याद रखिए इनके बारे में। अठारह सौ चौदह में इसको फॉर्म किया गया था। किसको? आत्मीय सभा को, <laughs> राजा राम मोहन राय को नहीं। एक क्वेश्चन इनके द्वारा एक और ना ब्रह्मा समाज का भी स्थापना इन्हीं के द्वारा किया गया था, याद रखिएगा, ठीक है, ब्रह्मा समाज की स्थापना, ठीक है, इन्हीं के द्वारा किया गया था। अब हाँ, राजा राम मोहन राय का ना नाम राम मोहन राय था, तो अकबर द्वितीय एक शासक थे, आपको मालूम होगा, तो राजा का टाइटल दे दिए थे। क्या दिए थे? राजा, तब जाके राजा राम मोहन राय बने थे। तो इनके बारे में थोड़ा सा आइडिया रखिएगा। एशियाटिक सोसाइटी को बंगाल की स्थापना कौन किए थे? तो विलियम्स जॉन थे, ठीक है, याद रखिएगा। पंद्रह जनवरी सत्रह सौ चौरासी को एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना किया गया था, डेट इंपॉर्टेंट है, याद रखें।
कांग्रेस के उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था? तो उन्नीस सौ उनतीस का जो कांग्रेस का सेशन था उसका जो हेड किए थे वो थे जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। और एक कांग्रेस सेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नाइनटीन ट्वेंटी नाइन का, क्योंकि इसमें पूर्ण स्वराज की मांग उठाया गया था, ठीक है, यानी कि टोटल मतलब कह सकते हैं कि इंडिपेंडेंस का, ठीक है। तो बाद में जो है हम लोग पूर्ण स्वराज दिन जो है से छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस को मनाया गया था, आप लोग को मालूम होगा। उसी के उपलक्ष्य में जो है से हम लोग जो अब आगे जो है से गणतंत्र दिवस जो मनाने का जो सिलसिला था छब्बीस जनवरी से शुरू किए थे, ठीक है। तो छब्बीस जनवरी का बहुत इंपॉर्टेंस है हिस्टोरिकल। इस दिन पूर्ण स्वराज हुआ था तो उस दिन हम लोग पूर्ण स्वराज डे हिस्ट्री में मनाए थे। अब हम लोग जब अपना संविधान लागू किए, ठीक है, पता है दो वर्ष ग्यारह ग्यारह महीना अठारह दिन के बाद जब संविधान बना तो हम लोग जो है से फोर्टीन ऑफ जो नवंबर था नाइनटीन फोर्टी नाइन में, ठीक है, नहीं sorry twenty four twenty six November nineteen forty nine में जब पूरा संविधान बन गया तो उसका कुछ पार्ट को हमने एडॉप्ट किया, जबकि छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को जो है पूरी तरह से उसका लागू किया था, आप लोग को मालूम होगा, ठीक है। तो इसीलिए छब्बीस जनवरी को चुना था क्योंकि हम लोग वहाँ पूर्ण स्वराज दिवस मनाए थे नाइनटीन थर्टी में, ठीक है। तो वहाँ से निकल के आता है इसका कॉन्सेप्ट। अटाकामा मरुस्थल अभी लेके चलेंगे आपको हम लोग साउथ अमेरिका में। तो अटाकामा मरुस्थल जो है से चिली में है ना, इसको इंग्लिश में चाइल्ड लिखा जाता है, तो चिली पनीर चिली खा लेना भाई, ठीक है, नया साल आ रहा है। बाकी इंजॉय करते हैं क्वेश्चन को। अटाकामा मरुस्थल के घुमाते हैं थोड़ा सा। चलो देखो यहाँ पे एक चिली है, ठीक है <laughs> चिली जैसा तो लग नहीं रहा है, लग रहा है कि कॉर्न है ना। तो देखिए यही अटाकामा डेजर्ट है, इधर पैसिफिक ओशियन हो गया, इधर पेरू है आपका, देखिए बोलिविया है, इधर अर्जेंटीना है, ठीक है। तो यही चिली है, यहाँ पे अटाकामा मरुस्थल देखने को मिलेगा। चिली एक साउथ अमेरिकन कंट्री है, आप लोग जानते होंगे, और कैपिटल इसका सेंटियागो है और करेंसी पेसो यूज करता है, इसके बारे में याद रखिएगा, ठीक है। देखिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है ना कि वनोन्मूलन। अब वनोन्मूलन मतलब क्या होता है? वनोन्मूलन का मतलब होता है डिफोरेस्टेशन। अब डिफोरेस्टेशन का मतलब होता है कि बहुत ज़्यादा लार्ज स्केल पर पेड़ वगैरह को काटना। तो कौन सा जो है से मतलब बहुत ज़्यादा ग्रसित है वनोन्मूलन से? तो यह है आपका आंसर अमेजन बेसिन। अमेजन के बारे में बात कीजिएगा, विश्व की सबसे बड़ी नदी है, यानी कि सबसे ज़्यादा पानी लेकर अपने साथ बहती है, और सबसे लंबी नदी जो है से क्या होना है, वो आपका है नाइल रिवर, जिसको हिंदी में नील बोलते हैं। लगभग छः हज़ार पाँच सौ किलोमीटर इसका लेंथ है, नील की बात कर रहा हूँ, ठीक है। थोड़ा सा बात करते हैं कि अमेजन रिवर जो है से आपका मॉन्टेरो रिवर से स्टार्ट होता है। यहाँ से देखिएगा मॉन्टेरो रिवर है, ठीक है, और एक तरह से आठ कंट्री में टोटल इसका फ्लो होता है अमेजन बेसिन का, ठीक है, याद रखिएगा। और अमेजन बेसिन अगर देखिएगा टोटल आठ कंट्री को करता है, तो नहीं है, और सबसे ज़्यादा ब्राजील में आप लोग को देखने को मिलेगा। यहाँ से ब्राजील हो गया, बोलिविया हो गया, उधर पेरू आप देखिएगा कोलंबिया हो गया, वेनेजुएला हो गया। इधर देख सकते हैं आपको फ्रेंच गुयाना जो है सबसे फ्रेंच गुयाना फ्रेंच का टेरिटरी होता है, ठीक है। तो इस सबसे बहुत सारा जो है से कंट्री को अपने साथ लेकर चलता है, ठीक है। यहाँ से अटलांटिक ओशियन से निकलता है, माउथ है उसका, और यहाँ पे गिरता है आपका पैसिफिक ओशियन में, इसके बारे में याद रखिएगा थोड़ा सा। तो आपका आंसर हो गया, ठीक है, अमेजन बेसिन याद रखिएगा। वनोन्मूलन, चलिए वन काटने की बात आ रहा है, थोड़ा सा एक इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ।
इकोनॉमिकल या इकोलॉजिकल बैलेंस के लिए थर्टी थ्री परसेंट वन चाहिए हम लोग को। इंडिया में भी कितना है पता है आपको? थर्टी थ्री नहीं है, ट्वेंटी फोर के आसपास है, ठीक है। आप थोड़ा डाटा बढ़ा होगा अभी देखते हैं थोड़ा, तो ट्वेंटी फोर के आसपास था, लेकिन थर्टी थ्री परसेंट हमको चाहिए। और एक बात, एक, एक टन पेपर, एक टन पेपर अगर आप, आप लोग को बनाना है, एक टन मतलब एक हज़ार के जी पेपर बनाना है, तो सत्रह को बहुत मतलब बड़ा बड़ा पेड़ आपको जरूरी होगा, यानी कि सत्रह को फुल अगर पेड़ काटिएगा तब जाके एक टन पेपर होगा। इसीलिए पेपर को बर्बाद नहीं करना है भाई, थोड़ा बहुत जो होता है ये सब रिसाइकल किया जाता है इसको, ठीक है, तो इसको सेल कर देना है, ओके। तो ये सारा चीज़ हो गया। नेक्स्ट देखते हैं कंगारू, ठीक है। कंगारू के बारे में आप लोग जानते होंगे, ये अब आपका ऑस्ट्रेलिया का जो है से स्टेट मतलब नेशनल एनिमल है ऑस्ट्रेलिया। तो कभी कभी इंडियन का, इंडिया में जो खेलने आता है उसको हम लोग ऑस्ट्रेलिया ने कहा कि कंगारू भी बोल देते हैं, देखें न्यूज़पेपर वाले बड़ा मज़ा लेते हैं, नहीं। <laughs> तो यही ऑस्ट्रेलिया, यह देखिए इसके बारे में सबसे बड़ा आइलैंड कंट्री है ना, यानी कि एक तरह से आइलैंड भी है, मतलब आइलैंड कॉन्टिनेंट ही बोल सकते हैं। ऑस्ट्रेलिया खुद एक कॉन्टिनेंट है, इसके बारे में आप लोग को मालूम होगा, ठीक है। तो अब एक आइलैंड भी है तो इसको सबसे बड़ा आइलैंड कंट्री हम लोग बोल देते हैं, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलिया के बारे में अच्छा ना, कैपिटल इसका कैनबरा है ना, आप लोग बहुत सारा सिडनी और जो आपका क्या उसको बोलते हैं हम मेलबर्न है, वो सब गलत है, कैनबरा इसका कैपिटल है, थोड़ा सा different. Australia currency Australian dollar use किया जाता है यहाँ पे भी। एक ऐसा जानवर का नाम बताइए जो बोल नहीं सकता, <laughs> पता है आप लोगों को? एक आपका जिराफ है। और एक ऐसा जीव जो उछल नहीं सकता वो सारे है ऐसे हाथी है, याद रखिएगा इसके बारे में। तो ये सारा कुछ कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट जानिए। भारत के पूर्वी तट का दक्षिणी भाग ले लिया ना मजा exam में, <laughs> पूर्वी तट नहीं पूछा, पूर्वी तट का दक्षिणी भाग पूछ लिया। तो पूर्वी तट का दक्षिणी भाग को क्या बोलते हैं, सारा तट अभी क्लियर हो जाएगा, उसके बाद देख लेते हैं। थोड़ा सा ही देखिए, थोड़ा सा नाइन नाइन कोस्टल स्टेट्स में बता दिया था, पैंसठ सौ किलोमीटर है, लेकिन टोटल जो है पचहत्तर सौ सोलह किलोमीटर लगभग टोटल कोस्टल स्टेट है। देखिए कोंकण तट, यानी कि इधर देखिए यहाँ से जो आपका दिखेगा, यहाँ से महाराष्ट्र और यहाँ पे देखिएगा कि गोवा वाले तट को इधर से कोंकण तट बोला जाता है, ठीक है। यहाँ से मालाबार जो केरला है, ठीक है, केरला वाले तट को आप लोग हम लोग बोलते हैं मालाबार, ठीक है। उसके बाद है कोरोमंडल, कोरोमंडल देखिएगा तमिलनाडु वाले क्षेत्र में कोरोमंडल होता है। आंध्रा कोस्ट आंध्र प्रदेश वाले रीजन में है, और जो उड़ीसा वाला रीजन है उसको हम लोग उत्कल तट बोलते हैं, ठीक है। उत्कल आप लोग का सुने हैं राष्ट्रगान में भी उत्कल वर्ड यूज किया है, वही उत्कल है, ठीक है। तो चलिए यही सारा चीज़ है, आप लोग देख लीजिएगा। और एक चीज़ और यहाँ से बताता हूँ, देखिए हाँ थोड़ा सा इसके बारे में थोड़ा सा याद रखिएगा। यहाँ पे बेमनाद लेक है जो कि केरला में है। पुलिकट लेक आप लोग को देख लो देखने को यहाँ पे मिल रहा होगा। यहाँ पे एक चिल्का लेक ये देखिएगा, और चिल्का लेक यहाँ पे देखिएगा एक लेगून है। लेगून समझते हैं, जैसे कि यहाँ पे एक समुद्र से सेपरेट होकर पानी से छोटा नैरो बॉडी से यहाँ पे झील बन गया, तो उसको लेगून बोलते हैं। विश्व का दू, सबसे दूसरा बड़ा साल्टी लेक है, इसको याद रखिएगा, और एशिया में सबसे लंबा बड़ा है, ठीक है, यही चिल्का लेक। चलिए तो इसके बारे में थोड़ा सा आइडिया रख सकते हैं। हाँ हाँ तो मैं यहाँ देखिए पूर्वी तट का दक्षिणी भाग, तो पूर्वी तट हो गया, उसका दक्षिणी भाग यहाँ पे ही हुआ ना, उत्तर हुआ या दक्षिण हुआ, तो कोरोमंडल आ गया। तो I think clear होगा, इसको कोरोमंडल बोला जाता है। बात समझ में आ गई। तो इसका आंसर हो गया कोरोमंडल। मालाबार केरला हो गया, कोंकण आप देखिए गोवा और जो आपका जो महाराष्ट्र रीजन था, और उत्कल तट आप लोग देख लिए कि आप लोग को जो उड़ीसा वाला रीजन है उसको उत्कल तट कहा जाता है। I hope कि डाउट क्लियर होगा, थोड़ा सा पॉज करके इसको देख लीजिएगा अच्छा से।
ठीक है। चलिए, हिमालय का सबसे बाहरी <laughs> दक्षिणी भाग यही है, यानी कि सबसे आउटर रीजन पूछा आपका साउथ में, ठीक है। तो हिमालय में इसका आंसर शिवालिक रेंज है, आप इसको थोड़ा सा जान लीजिएगा। देखिए यहाँ से, यहाँ से देखिएगा तो इधर जो है से जो आपका इंडस रिवर से लेकर इधर साउथ में, अरे नॉर्थ में जाइएगा तो यहाँ से देखिएगा ब्रह्मपुत्रा रिवर, तो इसको जो इधर तो नॉर्थ में आपको देखने को मिला, तो सबसे दक्षिणी भाग यही है आपका, ठीक है, जिसको हम लोग शिवालिक रेंज बोलते हैं हिमालय का, ठीक है। चलिए, तो यही सारा चीज़ है, इंडस और इधर ब्रह्मपुत्रा तक स्टेज है ही, देखिएगा तो ब्रह्मपुत्रा रिवर सबसे पहले अरुणाचल प्रदेश में इंटर करता है, इसको याद रखिएगा ना। चलिए, हिमालय किस तरह का, हिमालय जो है आपको किस तरह का माउंटेन है, वलित है मतलब एक फोल्ड होता है, या आप लोग नाम सुने होंगे ना, तो बताइए किस तरह किस तरह का माउंटेन होता है, वलित श्रृंखला है कि क्या है। चलिए, भारत में सबसे बड़ी जो है से प्रदूषित नदी कौन है, सबसे ज़्यादा प्रदूषित नदी कौन है, तो यह है दामोदर नदी, ठीक है, दामोदर। आप देखिएगा यहाँ से छोटा नागपुर प्लेटू से निकलता है, पलामू के आसपास वाले रीजन से दामोदर नदी का उद्गम होता है। डीवीसी एक होता है दामोदर वैली कॉर्पोरेशन, 1948 में इसको लाया गया था, भारत का सबसे पहला नदी वैली प्रोजेक्ट था, मतलब रिवर वैली प्रोजेक्ट था, ठीक है, इसको याद रखिएगा। और ताप्ती है, इसको तापी नदी बोलते हैं, आप लोगों को मालूम है, ये नर्मदा और तापी है, डेल्टा नहीं बनाता है, ठीक है, इसके बारे में याद रखिएगा। और इन लोग वेस्ट फ्लोइंग रिवर है नर्मदा और ताप्ती, ठीक है, किसके बीच में बहता है आपको मालूम है, सतपुड़ा और विंध्या रेंज के बीच में बहता है इन लोग, ठीक है, कौन, ताप्ती या ताप्ती जो, और जिसको तो आप लोग नर्मदा बोलते हैं, ठीक है, याद रखिएगा इसको। चलिए, निम्न से अरावली, अरावली का रीजन राजस्थान में पड़ता है ना इसका रीजन, तो अरावली जो है से उसका सर्वोच्च शिखर के बारे में पूछा गया है, तो इसका नाम है अचलागढ़, ठीक है। हिमालय की सबसे ऊंची चोटी पूछता है तो, तो आप लोग जानते हैं हिमालय की सबसे ऊंची चोटी एवरेस्ट है। दूसरा अरावली का सबसे ऊंची चोटी जो है से अचलागढ़ है, ठीक है। तो इसके बारे में देखिए, अरावली जो है एक फोल्ड माउंटेन है ना, याद रखिएगा। हिमालय के बारे में बताइए, इसके बारे में बता दिया, हिमालय एक फोल्ड माउंटेन, सॉरी अरावली एक फोल्ड माउंटेन है, याद रखिएगा इसके बारे में, ठीक है, यानी कि वलित पर्वत है, इसको देखिएगा। तो चलिए हो गया आई थिंक. अब थोड़ा सा पॉलिटिक्स को क्वेश्चन पूछा गया बहुत अच्छे अच्छे लेवल तक। देखिए, जब हम लोग बात करते हैं कि जो संविधान के किस भाग में आर्थिक न्याय, आर्थिक न्याय मतलब इकोनॉमिकल जस्टिस, ठीक है, कहाँ कहाँ आप लोग को देखने को मिलेगा संविधान में, तो देखिए जो इकोनॉमिकल जस्टिस का प्रोसेस जो है दोनों आप लोग प्रस्तावना में और जो नीति निर्देशक सिद्धांत है दोनों जगह पे मिलेगा। अभी चर्चा करेंगे, प्रस्तावना जो है संविधान का बहुत पहले से ही पार्ट है, जिस समय संविधान को अडॉप्ट किया गया था उस समय से ही पार्ट है। क्वेश्चन पूछा जाता है कि क्या बाद में ऐड किए हैं, नहीं बाद में नहीं किए हैं, इसमें संशोधन भी हुआ है, इसके बारे में याद रखिएगा। प्रस्तावना पूछता है कि संशोधन किए हैं, तो जी हाँ बहुत बार किए हैं, इसको संशोधन बहुत चीज़ कर दिए हैं। नीति निर्देशक तत्वों को आप लोग डीपीएसपी के नाम से जानते हैं, क्या जानते हैं, डीपीएसपी। थोड़ा सा जाइएगा आर्टिकल 36 से लेकर इक्यावन तक, ठीक है, तो यहाँ पे आपको डीपीएसपी देखने को मिलता है। इक्यावन ए में जो है आपका फंडामेंटल ड्यूटी को बाद में ऐड किया गया था स्वर्ण सिंह कमेटी के अंतर्गत। चर्चा करेंगे इसके बारे में थोड़ा सा, अभी देखते हैं थोड़ा सा कि प्रस्तावना के बारे में बात किया है। तो जो इकोनॉमिकल जो जस्टिस है, आर्थिक न्याय, ठीक है, इकोनॉमिकल जस्टिस, वह कहाँ पे है, तो थोड़ा सा देखिए यहाँ से आइएगा हमारा प्रियम्बल में, तो प्रीएम्बल देखिए जस्टिस है, तो जस्टिस भी पूछा जाता है कि किस, कितने तरह का जस्टिस है, तीन तरह का, सोशल है, इकोनॉमिक है और आपका पॉलिटिकल है। देखिए यहीं पे इकोनॉमिक जस्टिस यानी कि आर्थिक न्याय के बारे में बात किया है। तो आप लोग तो एक चीज़ देख लिए कि यहाँ पे हमारा प्रीएम्बल में मेंशन है इकोनॉमिक जस्टिस, आप लोग को डीपीएसपी में भी देखने को मिलेगा। अभी मैं चर्चा कर रहा था ना आर्टिकल 36 से लेकर इक्यावन तक, तो आपको डीपीएसपी में भी देखने को मिलेगा। और डीपीएसपी हम लोग आयरलैंड से लिए हैं, फंडामेंटल राइट हम लोग यूएसए से लिए हैं, ठीक है। आप लोग अगर देखिएगा मौलिक अधिकार जिसको आप लोग बोलते हैं फंडामेंटल ड्यूटी, तो ड्यूटी हम लोग लिए हैं यूएसएसआर से, ठीक है, यूएसएसआर से, तो इसको याद रखिएगा। अब हम लोग संविधान में संशोधन होता है, आपको पता, पता होगा आर्टिकल थ्री सिक्सटी एट के तहत, तो हम लोग संशोधन पर किया जर्मनी से लिए हैं, ठीक है। और इमरजेंसी का प्रोविजन हम लोग लिए हैं साउथ अफ्रीका से। तो कुछ कुछ हम लोग बोरोड है, बहुत सारा चीज़ इसके बारे में थोड़ा सा आपको आइडिया होना चाहिए, तो इसी इस सब के बारे में आइडिया थोड़ा सा रख सकते हैं, ठीक है। डीपीएसपी में है एक थोड़ा सा यहाँ से थोड़ा सा बात कर लेते हैं। देखिए जैसे कि मैं बात किया अभी आर्टिकल 36 से लेकर फोर्टी फिफ्टी वन तक, तो 51 ए बाद में ऐड किया गया था 1976 में, ठीक है। तो इसके तहत जो है से हम लोग को फंडामेंटल ड्यूटी ऐड किया गया। टोटल अभी ग्यारह फंडामेंटल ड्यूटी है, टोटल ऐसे ओरिजिनली दस था, लेकिन बाद में छियासीवां संविधान संशोधन हुआ था, ठीक है, 2002 में अटल बिहारी वाजपेयी की गवर्नमेंट के टाइम में। तो उस समय जो है से एजुकेशन को जो है से छः से मतलब छः से चौदह साल के बच्चा को फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन के बारे में बात करके हमको इसको कंपलसरी जो फंडामेंटल ड्यूटी बना दिया गया। अब इसके लिए स्वर्ण सिंह कमेटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है। तो ये सारा चीज़ है, टोटल ग्यारह फंडामेंटल राइट है। अब हाँ, थोड़ा सा फंडामेंटल सॉरी फंडामेंटल ड्यूटी है, फंडामेंटल राइट अब छः ही है ना, जो सातवां था जो राइट टू प्रॉपर्टी उसको हटा दिया गया। अब तीन सौ ए के तहत एक लीगल अधिकार है, अब फंडामेंटल राइट नहीं है ना, तो सब कोर्ट में पहुंच जाता है। एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि जो सेकुलर वर्ड है वो जो है से फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट में ऐड किया गया था नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में। देखिए सब वर्ड भी है, देखिए ना, ये जो क्या है, sovereign socialist secular democratic republic, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा, सोशलिस्ट और सेकुलर जो है से बाद में ऐड किया गया था, तीन वर्ड पहले था, ठीक है। तो इसको nineteen seventy, nineteen seventy six में जो ऐड किए थे हम लोग forty one, forty second constitution amendment के द्वारा, ठीक है, इंदिरा गांधी गवर्नमेंट थे उस समय। तो इसके बारे में अच्छा से आप लोग आइडिया रखिएगा, बहुत सारा क्वेश्चन कैसे भी घुमा के पूछ सकता है, वर्ड्स को लगाने के लिए देता है ऑर्डर वाइज, कि जो प्रियम्बल में है से जो वर्ड आते हैं किस तरह से आते हैं उसको ऑर्डर ऑर्डर वाइज लगा देना। तो याद रखिएगा सोवरेन है सबसे पहले, सोशलिस्ट सेकुलर डेमोक्रेटिक रिपब्लिक आता है। तो I hope कि बहुत सारा चीज़ स्लाइड में क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट को मूव करते हैं। देखिए अपना राष्ट्रपति जो होता है से अगर इनकैपेबल है या कुछ लॉ को वायलेट करता है तो उसको हम लोग राष्ट्रपति पर महाभियोग यानी कि इम्पीचमेंट चला सकते हैं। और यह देखिएगा इम्पीचमेंट वर्ड जो होता है राष्ट्रपति के लिए यूज होता है, उपराष्ट्रपति जिसको वाइस प्रेसिडेंट बोलते हैं, ठीक है, उनके लिए यूज नहीं होता है, ठीक है। अब भाई राष्ट्रपति बने तो ऐसे ही थोड़ी ना आप हटा दोगे, टू बाई थर्ड मेजोरिटी से इनको पास करना होता है वोट को, ठीक है। और एक क्या है जुडिशियल प्रोसेस है ना, न्यायिक प्रक्रिया है, याद रखिएगा। आर्टिकल इकसठ इसके तहत आता है, जिसके तहत हम लोग प्रेसिडेंट को इम्पीच कर सकते हैं। चलिए ठीक है, तो समझ आ गया ना आर्टिकल 61। चलिए राष्ट्रपति कौन है पता है ना कि भूल गए? <laughs> रामनाथ कोविंद जी। बहुत सारे लोग ना बताते भी नहीं है कि राष्ट्रपति कौन है। <laughs> संविधान संशोधन में नीचे दिए गए कर्तव्य में से मौलिक कर्तव्य के श्रेणी में नहीं है। देखिए मतलब मौलिक कर्तव्य मैं चर्चा कर रहा था, टोटल ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं, तो उनमें आपको बताना है कि कौन मौलिक कर्तव्य में नहीं है भाई, ठीक है, नहीं है ना। थोड़ा सा ध्यान से पढ़िएगा, ये नहीं और है जो होता है ना आप लोग को ले डूबता है, तो इसको थोड़ा सा ध्यान से पढ़िए। तो देश को हम लोग को सिक्योर करना है भाई, सुरक्षित रखना है, बिल्कुल मौलिक कर्तव्य है। सांस्कृतिक धरोहर की रक्षा करना है, हमारा जो कल्चर है और जो हेरिटेज चीज़ है उसको हमको मारना पीटना, मतलब मारना पीटना क्या बोलेंगे, उसको ढाना या किसी तरह से गंदगी नहीं करना है, ये सब है। जन संपत्ति यानी कि पब्लिक प्रॉपर्टी, स्कूल कॉलेज वगैरह है तो कहीं हॉस्पिटल वगैरह है तो उसको हम लोग को प्रोटेक्ट करना है, ठीक है, रक्षा करना है। पता चला कि कहीं जाके थूक दे रहे हैं, कहीं जाके कुछ कर दे रहे हैं, गंदा कर दे रहे हैं, तो ऐसा नहीं करना है। हाँ, आयकर का भुगतान जो होता है, ठीक है, आयकर का भुगतान वो जो है से हम लोग का जो है से क्या होता है वो नहीं आता है मौलिक कर्तव्य। और मौलिक कर्तव्य के बारे में बात कर रहा था स्वर्ण सिंह कमेटी, याद रखिएगा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, मौलिक कर्तव्य के बारे में आर्टिकल इक्यावन ए याद रखिएगा, ठीक है, मौलिक कर्तव्य के बारे में, ठीक है, स्वर्ण सिंह कमेटी 1976, चलिए याद रखिएगा इसके बारे में। तो याद रखिएगा आयकर भुगतान नहीं है, टोटल ग्यारह फंड, फंडामेंटल ड्यूटी यह भी है। और वो लास्ट वाला याद रखिएगा जो 2002 में किया गया था 86 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, जिसमें 6 से 14 साल के बच्चों तक को क्या करना है आप लोग को, फैक्ट्री वगैरह में काम वगैरह नहीं करना है। और फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन की बात करते हैं हम लोग, ठीक है। चलिए प्राकृतिक न्याय यानी कि नेचुरल जस्टिस के बारे में बात करते हैं। तो नेचुरल जस्टिस कहाँ पे है, तो न्याय देखिएगा इस तरह से इक्वालिटी की बात हो रहा है। तो आर्टिकल 14 से 18 जो फंडामेंटल आप लोग राइट में जाइएगा 12 से 35 तक, ठीक है, तो 14 से 18 तो आप लोग को देखने मिलेगा इक्वालिटी है, तो इक्वालिटी है, ठीक है, तो राइट टू इक्वालिटी, तो 14 से 18 तक है, तो जो 14 है वो नेचुरल जस्टिस के बारे में बात करता है, इसको याद रखिएगा, ठीक है, आर्टिकल 14 14। चलिए निम्नलिखित में से कौन सा विषय राज्य सूची में नहीं है। चलिए राज्य सूची में नहीं था, एक्चुअली में क्या था कि पहले यह जो है से राज्य सूची में ही था एजुकेशन, ठीक है, अब बाद में इसको कंकरेंट लिस्ट में कर दिया गया 1976 में ही, तो इसीलिए तो 1976 में जो फोर्टी सेकंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हुआ गया था उसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कर दिया क्योंकि बहुत सारा चेंज किया गया था, ठीक है। चलिए तो एजुकेशन जो है से आपका भी सब्जेक्ट जो है से स्टेट लिस्ट में नहीं आता है। सेवन शेड्यूल में देखिएगा तीन लिस्ट है, स्टेट लिस्ट है आपका, फिर कंकरेंट लिस्ट है और फिर एक सेंट्रल लिस्ट है, ठीक है। तो स्टेट लिस्ट में स्टेट कानून बनाता है, जो को देख सकते हैं कानून व्यवस्था आप लोग का है, यानी कि लॉ एंड ऑर्डर है, जेल है, पुलिस है, ये सब स्टेट में आता है। फिर देखिए कंकरेंट लिस्ट में कौन कौन आता है, जैसे कि अब एजुकेशन हो गया, आप जैसे सेंट्रल लिस्ट में बहुत सारी चीज़ आता है, जैसे कि आप लोग को देख लीजिएगा कि मतलब वो एक ऐसा चीज़ होता है ना कि जो दोनों कानून बना सकता है, उसको हम लोग रख लेते हैं कंकरेंट में। और सेंट्रल जैसे कानून बनाता है, जैसे कि हम लोग को डिफेंस वगैरह हो गया, ठीक है, सेंसस है, जनगणना है, ठीक है, तो इसके बारे में सब याद रखिएगा। एग्रीकल्चर अभी स्टेट का सब्जेक्ट है, अभी याद रखिएगा, बार बार न्यूज में चल रहा है। एग्रीकल्चर मतलब कृषि जो है से स्टेट लिस्ट में आता है, इसको याद रखिएगा। सेवन शेड्यूल है, ठीक है, याद रखिएगा। और हाँ, ये जो आप लोग देख सकते हैं एजुकेशन के बारे में ना। चलिए ये आपका अभी अभी कंकरेंट लिस्ट में, यह देखिएगा इसको अभी अभी कंकरेंट लिस्ट में 1976 में ही इसको चेंज किया गया था। चलिए तिहत्तरवां संविधान संशोधन के बारे में बताना है आपको, तो जो है से गांव से रिलेटेड है, यानी कि लोकल सेल्फ गवर्नमेंट की बात करते हैं, 1992 में हुआ था, ठीक है। तिहत्तरवां संविधान संशोधन 1992 में हुआ था। एक चौहत्तरवां संविधान संशोधन में हुआ था, उसके तहत क्या किए थे हम लोग, उसके तहत हम लोग म्यूनिसिपैलिटी को लाए थे, यानी कि नगरीय स्थानीय स्वशासन। रीजन क्या है सब लाने का, क्योंकि प्रधानमंत्री हैं चाहे कोई स्टेट का चीफ मिनिस्टर है, एक पार्टिकुलर रीजन में आकर वहाँ पे सिस्टम को नहीं देख सकता है, ठीक है। तो हम लोग पावर को डिसेंट्रलाइज करते हैं, एक जगह नहीं रखते हैं, सबको पावर बांट देते हैं। भाई एक घर में आदमी है, चलो भाई तुम ऐसे सब्जी काट लेना, मैं रोटी बना दूंगा, उसके बाद आराम से मिलकर खाएंगे फिर, ठीक है। तो यही सारा कॉन्सेप्ट देकर इसको हम लोग चाहते हैं कि पावर का डिसेंट्रलाइजेशन हो जाए और उसके बाद है शासन को अच्छा से चलाया जाए। फोर्टी सेवेंटी फोर जो हुआ था 1993 में हुआ था, याद रखिएगा। और हाँ, इसके तहत ना इलेवन शेड्यूल ऐड किया गया था, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इलेवन शेड्यूल को ऐड किया गया था इसी के तहत। चलिए राज्य मानवाधिकार आयोग, पहले आपको बताते हैं कि मानवाधिकार मानवाधिकार दिवस यानी कि जो ह्यूमन राइट डे होता है, आप लोग को मालूम है कब मनाते हैं हम लोग? 10 दिसंबर को मनाते हैं ह्यूमन राइट डे। और इंडिया में नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन है, याद रखिएगा इसके बारे में। 1993 में इसको बनाया गया था ना, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन को, ठीक है। मैं अगले क्वेश्चन है ना कि नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन का फर्स्ट जज कौन थे, जस्टिस कौन थे, याद रखिएगा, या अध्यक्ष चित्र बोल सकते हैं, कौन थे बताइएगा। तो राष्ट्रीय राज्य मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष का चयन समिति में कौन शामिल नहीं होता है, ध्यान दीजिएगा नहीं होता है, यानी कि मुख्यमंत्री होते हैं, विधानसभा के अध्यक्ष होते हैं और विपक्ष के नेता भी होते हैं, लेकिन मुख्य न्यायाधीश का इसमें कोई रोल नहीं होता है, ठीक है। तो याद रखिएगा, ठीक है, याद रखिएगा मानवाधिकार आयोग दस दिसंबर को मनाते हैं और वर्ल्ड वाइड पर मनाते हैं हम लोग, ठीक है ना। चलिए अच्छा, मानवाधिकार दिवस क्यों मनाते हैं, याद है कुछ कि भूल गए? चलिए जाके जाके सर्च कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में लिखिए, 1948 में कुछ हुआ था। तो चलिए ये सारा हो गया मानवाधिकार। और हाँ, तो नेशनल के बारे में हुआ, स्टेट के बारे में था ना ये चीज़। चलिए हाँ, नेशनल बॉडी को 1993 में बनाया गया था, याद रखिएगा, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन। चलिए एक राज्य निर्वाचन आयोग होता है, राज्य निर्वाचन आयोग के बारे में जानते हैं, यानी कि स्टेट इलेक्शन कमीशन के बारे में बात करते हैं। तो आर्टिकल 243 के के तहत आता है, इसको याद रखिएगा। देखिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ऐसे आर्टिकल देखिएगा, नेशनल जो इलेक्शन कमीशन होता है होता है आर्टिकल 324 के तहत आता है, ठीक है। आर्टिकल 324 कौन सा पार्ट में आता है, जरा बताइएगा। आर्टिकल 324 एक इंपॉर्टेंट यहाँ से बनता है कि जो इलेक्शन कमिश्नर होता है 1989 तक हमारा सिंगल था, यानी कि ओनली एक एक पर्सन वहाँ पे लीड करते थे, मतलब कमीशन में थे। बाद में 1989 में देखा गया कि भाई बहुत जनसंख्या बढ़ रहा है, बर्डन है, सत्रह सत्रह पॉइंट आठ दशक की वृद्धि से हम लोग बढ़ रहे हैं, तो भाई देखा जाता है कि हम लोग क्या करें, इसमें दो मेंबर को और ऐड कर दिया, तो टोटल मिला के अभी जो है से तीन मेंबर अभी नेशनल इलेक्शन कमीशन में होते हैं, ठीक है। आर्टिकल 324 के तहत याद देखिएगा, इलेक्शन कमीशन का डिस्कस है। इलेक्शन कमीशन एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, याद रखिएगा। और इलेक्शन कमीशन जो होता है किसका चुनाव कराता है, लोकसभा का चुनाव कराते हैं, विधानसभा का, प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट, ये चार इलेक्शन कराते हैं कंडक्ट, ठीक है। कौन, नेशनल इलेक्शन कमीशन। और राज्य निर्वाचन चुनाव आयोग होता है, वह स्टेट में क्या करता है, जो पंचायत और म्यूनसिपैलिटी भी बात किया ना मैं, तिहत्तरवां चौहत्तरवां संविधान संशोधन जिसमें ग्यारह ग्यारहवां शेड्यूल ऐड किया गया था, तो उसका जो है से चुनाव करवाता है, ठीक है, राज्य निर्वाचन आयोग। और आर्टिकल दो सौ के है। और हाँ, थोड़ा सा इसके बारे में क्वेश्चन आ जाएगा, बात कर लेंगे आगे। उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश अपना त्याग पत्र किसे देता है? देखिए तो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश जो होता है, आप लोग को थोड़ा सा मालूम हो, तो इसको प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं, ठीक है। तो जो त्याग पत्र होता है, ठीक है, वो अपने राष्ट्रपति को ही देते हैं, मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री और राज्यपाल से कोई मैटर इनको नहीं रहता है। राज्य निर्वाचन आयोग के बारे में बात किया, एक सदस्य है, यानी कि उसमें एक ही मेंबर होता है, और जबकि नेशनल इलेक्शन कमीशन में तीन मेंबर होता है, ठीक है। और इसके बारे में राज्य निर्वाचन आयोग के बारे में मैं अभी बात किया था, आर्टिकल टू फोर थ्री के है, और नेशनल इलेक्शन कमीशन के बारे में है से आपका थ्री ट्वेंटी फोर है। तो याद कर लीजिएगा, थ्री को यहाँ से उड़ा लीजिएगा, इधर से इधर आ जाएगा, ठीक है। तो कन्फ्यूजन बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। चलिए, राज्यपाल की जानकारी देने के लिए जो मुख्यमंत्री के कर्तव्यों का वर्णन है, ठीक है, यानी कि मुख्यमंत्री है राज्यपाल को जानकारी देता है। जैसे कि राज्यपाल क्या करता है, जैसे कि प्रेसिडेंट काम करता है, उसी तरह से जो है से हमारा जो है से गवर्नर काम करता है, ठीक है, तो याद रखिएगा। तो मुख्यमंत्री के कर्तव्यों का वर्णन संविधान में आर्टिकल एक सौ सात में है, ठीक है, तो एक सौ को जोड़ दीजिएगा सात आ जाएगा। तो एक सौ एक वन सिक्स सेवन के तहत जो है मुख्यमंत्री के कार्यों का वर्णन है। राज्यपाल जो है इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा, अध्यादेश लाते हैं ना, आर्टिकल तीन कितना है यार, दो सौ तेरह ना, हाँ दो सौ तेरह है। राष्ट्रपति भी अध्यादेश लाते हैं आर्टिकल एक दो तीन के तहत, और और जो गवर्नर होते हैं दो सौ तेरह के तहत अध्यादेश लाते हैं। इनके बारे में याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मेक इन इंडिया का प्रयासों मतलब क्यों किया गया था मेक इन इंडिया? तो मेक इन इंडिया का देखिए मेन मुद्दा था कि हम लोग को अपना जो है से डेवलपमेंट यानी कि विनिर्माण यानी कि प्रोडक्शन पे ज़्यादा फोकस करना है, इंडस्ट्री पे फोकस करना है, ठीक है। यानी कि हम लोग मेक इन इंडिया सामान यहाँ पे खुद बनाएंगे। अब यहाँ से देखिए होता क्या है कि जैसे कि आप लोग इंडिया का देखिएगा तो हम लोग बहुत ज़्यादा सामान जो है से इंपोर्ट करते हैं, एक्सपोर्ट बहुत कम करते हैं। तो यहाँ से जब बाहर से हम लोग सामान खरीद कर लाते हैं तो हमको डॉलर में पे करना होता है। तो हम लोग एक रुपया भी लगभग सत्तर पचहत्तर के आसपास चलता है। तो अगर हम लोग को बाहर से पचहत्तर रुपया का लाना है तो उसको समझिए कि अगर सौ रुपया का लाना है तो समझिए कि आपको पचहत्तर सौ रुपया पे करना पड़ेगा। तो हम लोग जो है से क्या कर सकते हैं, एक्चुअली में जो है से हम लोग ला तो रहे हैं सामान, लेकिन पैसा हम लोग को ज़्यादा पे करना पड़ रहा है। तो ऐसा क्यों नहीं हो कि हमारे घर में सामान प्रोडक्ट को बनाएं, हम लोग अपना भी यूज कर लेंगे, बाहर भी सेल करेंगे और डॉलर में पैसा लाएंगे, तो हम लोग ज़्यादा अमीर बन जाएंगे, तो हमारा जो है जीडीपी में ग्रोथ होगा। बात समझ में आ रही है? तो इसीलिए जो है हम लोग सीधे ना प्राइमरी से सीधे टर्सरी सेक्टर पर हम लोग जंप मार गए थे, सेकेंडरी सेक्टर को गैप कर दिया गया था। इसीलिए नरेंद्र मोदी के द्वारा बहुत <laughs> दिमाग लगाने वाले नेता कह सकते हैं। तो जैसे क्या लाए, मेक इन इंडिया प्रोग्राम लाए, जिसका एक लोगो बाघ है, देखें देखें ना, बाघ है लोगो उसका मेक इन इंडिया का। तो हम लोग यहाँ पे घर ही में अपना सामान बनाते हैं, बाद में उसको सेल यानी कि एक्सपोर्ट भी करते हैं, पता है आपको, ठीक है, खाली इंपोर्ट नहीं करना है। तो विनिर्माण मतलब होता है सेकेंडरी सेक्टर ना, याद रखिएगा। अच्छा, वह कौन सा पंचवर्षीय योजना था जिसमें हम लोग जो है से मैन्युफैक्चरिंग पर ज़्यादा जोड़ दिए थे, याद है आप लोग को? इंडस्ट्री पर ज़्यादा जोड़ किसमें दिया गया था, कौन सा पंचवर्षीय योजना था, बताइए जरा, ठीक है।
चलिए, पंचवर्षीय योजना अब नहीं है ना, बाद में इस नाम चेंज हो गया इसका, नीति आयोग नाम हो गया, national institute of transforming India, ठीक है, एक जनवरी 2015 से इसका नाम चेंज किया गया, गया दिया गया था, ठीक है। तो ये था मेक इन इंडिया प्रोग्राम, इसके बारे में। अच्छा, मेक इन इंडिया शुरू कब किया गया था? 2014, 15, 16 या 17, बताइए जरा। <laughs> सिर्फ खाली सुनते रहते हैं आप लोग। कृषि ना याद रखिएगा, अभी बताया था ना आपको, एग्रीकल्चर जो है से अभी उसमें आता है ना, स्टेट लिस्ट का सब्जेक्ट है, याद रखिएगा, क्वेश्चन बहुत पूछे जाने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। और प्राइमरी में देखिए क्या होता है, प्राइमरी सेक्टर में एग्रीकल्चर होता है, सेकेंडरी में हम लोग कोशिश करते हैं कि कोई चीज़ बनाए, और टर्सरी सेक्टर सेवा सेक्टर होता है, याद रखिएगा, ठीक है। टर्सरी सेक्टर क्या होता है, सेवा सेक्टर, बैंकिंग वगैरह होता है, शिक्षा वगैरह जो आप लोग देखते हैं एजुकेशन, वो भी सेवा सेक्टर, सर्विस सेक्टर में ही आता है। तो चलिए हो गया। अब नेक्स्ट हमको लगता है ये लास्ट क्वेश्चन आज का, सांसद आदर्श ग्राम योजना, मतलब इसका उद्देश्य क्या था, क्यों शुरू किया गया था, मतलब कौन सा नहीं है, यही देखिए नहीं वर्ड यूज करता है। तो देखिए ये जो सांसद जो था आदर्श ग्राम योजना था वो जो है 2014 में शुरू किया गया था। इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखिएगा। बाल विवाह को रोकना इसका एक मतलब कह सकते हैं उद्देश्य नहीं था। हाँ, मूलभूत सुविधाओं में सुधार था, विषमताओं में कमी लाना था और सामाजिक पूंजी में वृद्धि करना था। थोड़ा सा चर्चा करते हैं। सांसद आदर्श ग्राम योजना जो है से एलेवेंथ ऑफ अक्टूबर 2014 को शुरू किया गया था। क्या हो गया भाई उसके बारे में? <laughs> तो यार देखिए बोला क्या गया कि 2014 में जयप्रकाश नारायण जी का एलेवेंथ ऑफ अक्टूबर को बर्थडे था, तो वहीं पे शुरू कर दिया गया, ठीक है। ये वाले पॉलिटिक्स पढ़ते हैं ना, अपने वालों को थोड़ा सा ना लेके चलते हैं। कहा जाता है ना कि नदी अपना कोर धर के ही बहता है, वही सारा हिसाब किताब है। एजुकेशन को हमको इम्प्रूव करना है, पानी की व्यवस्था करना है, बिजली देना है भाई दिन रात, आपको कृषि गोबर देना है यानी कि मैन्योर पर फोकस करना है, खाद, ठीक है, ज़्यादा फर्टिलाइजर नहीं डालना है, गैस प्लांट लगाना है, इंटरनेट का सुविधा देना है, यानी कि रोटी कपड़ा और मकान नहीं मोबाइल, <laughs> याद रखिएगा इसको, ठीक है, अब थोड़ा ज़रूरी है। तो ये सारा आदर्श ग्राम योजना था। तो यहाँ से बाल विवाह इसका जो था उसको रोकना नहीं था। इसके लिए एक शारदा एक्ट है 1928 का, आपको पता मालूम है शारदा एक्ट के तहत तो क्या क्या किया गया था, और उसके बाद 1978 में उसको बाद में चेंज किया गया था। तो शारदा एक्ट भी एक है इसका बाल विवाह से रिलेटेड है, तो इसको याद रखिएगा। अभी ना जो है से बाल विवाह को थोड़ा सा 18 से लड़की का जो शादी का उम्र है 18 से 21 करने की बात की जा रही है, तो इसको याद रखिएगा, ठीक है। एक बिल लाया गया है, अब कानून बन जाए तब तो। तो यही तरह हाँ टोटल सब लोग एजुकेशन थोड़ा सा बात कर लेते हैं ना। एजुकेशन देख लीजिएगा, बार बार चर्चा आ रहा है। तो देखिए हम लोग का बहुत सारा अठारह सत्रह सस्टेनेबल टोटल गोल है, जिसमें टोटल 169 टारगेट्स हम लोग का है, ठीक है। तो उसको अचीव करना है 2030 तक हम लोग का यूनाइटेड नेशंस का है। तो फर्स्ट में नो पॉवर्टी है, जीरो हंगर है, गुड हेल्थ है, क्वालिटी एजुकेशन है और जेंडर इक्वालिटी है, ठीक है। सब बात करते हैं। तो चौथा एजुकेशन जो चौथा जो गोल है वह जो है सर एजुकेशन के बारे में बात करता है, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा एजुकेशन के बारे में। एजुकेशन हमको लगता है ना सबसे पावरफुल मतलब वेपन होता है, जिसका किसी भी चीज़ को आप लोग मतलब इंप्लीमेंट करोगे कहीं भी एरिया में तो वो रिटर्निंग बहुत अच्छा मिलेगा, ठीक है, एजुकेशन से। तो यही सारा था क्वेश्चंस, देख लीजिए। बाकी आप लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें। वीडियो कैसा लगा बताइए ज़रा ज़रूर, थोड़ा सा लंबा तो नहीं हो गया। बाकी चैनल को सब्सक्राइब लाइक कर सकते हैं, कमेंट करके बताइए कैसा लगा, बाकी इससे जुड़ सकते हैं। Thank you very much. तो स्वस्थ रहें, मस्त रहें, पढ़े लिखे व्यस्त रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वंदे भारतम।